घर के छोटे बड़े इतने एक्सपेंसेस होते हैं कि एक को पूरा करो तो दूसरा तैयार। बढ़ती हुई इन्फ्लेशन ने लाइफ एक्चुअली चैलेंजिंग बना दी है। अगर हम अपनी रूटीन लाइफ में बड़ी बचत की बजाय छोटे छोटे खर्चों पर फोकस करके उनको कॉम्प्रोमाइज़ कर लें तो मनी सेविंग हैबिट्स अडॉप्ट करते हुए हम ना नज़र आने वाले खर्चों पर भी काफ़ी हद तक काबू पाकर घर के बजट को कंट्रोल और मैनेज कर पाएंगे। तो let's start with basic money saving habits which every home maker must follow. अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to womeniaATF। I hope you all are doing great in your lives. गर्मी हो या सर्दी, हमारे देसी फूड में से सादा पराठा हो या स्टफ़ पराठा एक स्टेपल आइटम है नाश्ते या दोपहर के खाने की। आजकल मार्केट से रेडीमेड फ्रोज़न पराठे अवेलेबल हैं, लेकिन एक तो रिफाइंड आटे के बने हुए, दूसरा अल्लाह जाने कौन सा ऑयल या घी यूज़ करके बनाए होते हैं। अनहेल्दी भी और साइज़ में भी बिल्कुल सीडी के साइज़ के। पैक ऑफ फाइव में अवेलेबल होते हैं और बहुत ही महंगे पड़ जाते हैं। इसकी बजाय मैं घर पर ही होल व्हीट आटे के पराठे बनाकर फ्रीज़ करना प्रेफर करती हूँ। पैसों की भी बचत और ऐसी वैसी पांच पराठों के पैक के इक्वल पच्चीस पराठे घर में बन जाते हैं और वो भी बिल्कुल हेल्दी और हाइजीनिक। तो इसका मैं बनाने का तरीका आपसे ऑलरेडी शेयर कर चुकी हुई हूँ कि किस तरह के मैं लच्छा पराठा बनाती हूँ। घर में ही तीन चार तरह के बनाती हूँ। उसकी डेडिकेटेड वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। एनीवेज़, एक वीक के मैं पराठे बनाती हूँ, उसमें तकरीबन पंद्रह से बीस पराठे एक दफ़ा में मैं बनाकर फ्रीज़ कर लेती हूँ। ये होता है कि एक तो पैसों की बचत तो ऑब्वियसली होती होती है, लेकिन जो टाइम और एनर्जी सेविंग होती है, जैसे आजकल गर्मी है और मैं घर पर अवेलेबल हूँ या नहीं हूँ, हर हाल में ना बच्चों को पराठे अवेलेबल होते हैं, वो आराम से फ्रिज में से निकालते हैं, फ्रीज़र में से, और उसको बनाकर यूज़ कर लेते हैं। तो इसी तरह स्टफ़ पराठे भी मैं इन सिंपल पराठों की तरह फ्रीज़ करके रख लेती हूँ। मुझे तो बहुत सहूलत हो जाती है और जो पैसों की बचत होती है, आज का जैसे हमारा टॉपिक ही मनी सेविंग है, तो उसको हम बहुत हद तक अचीव कर पाते हैं। तो बस इस तरह की लेयरिंग करके ये डेडिकेटेड बॉक्स मैंने रखे हुए हैं तीन चार स्टफ़ पराठों के लिए भी और प्लेन पराठों के लिए भी। तो मैं इनको फ्रीज़र में रखकर फ्रीज़ कर लेती हूँ और अकॉर्डिंगली यूज़ कर लेती हूँ। अब मैं ना आजकल नियासिनामाइड यूज़ कर रही हूँ, तो उससे ये हुआ कि ये नोज़ल वाली बॉटल है, इसको मैं आपको प्रेफर नहीं करूँगी, आपने बिल्कुल नहीं लेनी। मेरे साथ क्या हुआ कि मैंने इसी तरह से इसको जब पुश किया ना तो उसका एक ड्रॉप जो है आगे चलकर मिरर के ऊपर ऐसे लग गया, तो उसका निशान पड़ गया। अब इसको मैं किसी ग्लिंट वगैरह से तो साफ़ नहीं करूँगी, मैं अपनी ये टूथपेस्ट लूँगी, उससे थोड़ा सा उसको मैं उसको हल्का सा लगाऊँगी और वाइप के साथ ना उसको अच्छे से वाइप कर दूँगी। तो ग्लिंट इतना महंगा आता है, या कोई भी आपका ग्लास क्लीनर हो तो बाज़ार से इतने महंगे महंगे अवेलेबल हैं, और ये टूथपेस्ट इतना अच्छा काम करती है ना, बिल्कुल मैजिक की तरह करती है। और विद इन नो टाइम, मुझे कोई स्पेशल टाइम नहीं निकालना पड़ा, जस्ट काम करते हुए ही ना मैंने उसके ऊपर ज़रा सी पेस्ट अप्लाई करके और वाइप से उनको वाइप आउट कर दिया। तो देखें पैसों की बचत भी हो गई और मेरा मिरर भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया। तो है ना ये ज़बरदस्त पैसों की बचत।
नेक्स्ट ऐसे होता है कि हमारे घर में ना कार्डबोर्ड के बॉक्सेस बहुत आते हैं, वो तो मैं आपसे बहुत सारे आइडियाज़ शेयर कर चुकी हूँ। आज जो मैं बताने वाली हूँ ना वो ये है कि पेपर बैग्स भी हमारे अक्सर ऐसे ऑनलाइन शॉपिंग के साथ आ जाते हैं कि जिनको हमने निगलेक्ट किया होता है। उनका प्रिंट इतना अच्छा होता है, मटीरियल इतना अच्छा होता है। जैसे ये सफ़ायर का पैक है, आजकल इन्होंने बड़ी अच्छी पैकिंग रखी हुई है, इतने वाइब्रेंट फ्लोरल प्रिंट्स की। तो इसके ऊपर इसका जो लोगो है ना वो हम छुपा देंगे, लेकिन इसकी शीट को मेरा ज़ाया करने को दिल बिल्कुल नहीं किया। तो हम बाज़ार से महंगे महंगे ऑर्गेनाइज़र जो परचेज़ करते हैं अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, मैनेज करने के लिए, तो why don't we use these kind of boxes and also these kind of sheets, है ना। तो बस इनको ना मैंने इस तरह से, जैसे आपसे मैं बहुत दफ़ा शेयर कर चुकी हूँ कि सिंपली ग्लू की हेल्प से ना हम इनको अप्लाई करते हैं। अच्छा, इस पेपर का मटेरियल इतना अच्छा था, प्रिंट तो अच्छा था ही, लेकिन मटेरियल इतना अच्छा था कि जहाँ पर मैं इसको सेटल कर रही थी ना, ईजीली सेटल हो रहा था। ये ले मैंने ब्रांड भी छुपा दिया, ब्रांड भी नज़र नहीं आ रहा कि आपको प्रॉब्लम हो कि यार ब्रांड तो सामने नज़र आ रहा है। तो अगर हमने इसको अलमारी के अंदर रखा है ना, तो हमें क्या ज़रूरत है कि हम इसको इसके लिए वरी करें कि ब्रांड नज़र आता है या नहीं आता। अब इसके ऊपर जो हैंडल्स लगे हुए थे ना, इतने अच्छे मटीरियल के थे कि उनको भी मैंने यूज़ कर लिया। तो एक इतना ज़बरदस्त मेरा ऑर्गेनाइज़र तैयार हो गया। आप बताएं कि अगर आप दराज से मंगवाएं या कहीं से भी ऑनलाइन मंगवाएं या बाज़ार से परचेज़ करें आप, तो आप बताएं कितने ये महंगे पड़ जाएंगे। जाने की कोफ्त अलहदा होगी, टाइम निकालना पड़ेगा और पैसे तो खर्च होंगे ही होंगे। तो हम होम मेकर्स का काम ही यही है कि हम पूरी तरह से बचत करें और अपने घर को अच्छे से मैनेज करें। कितने ज़बरदस्त हैंडल हो गए ना। तो अब चल के इसको मैं आपको ऑर्गेनाइज़ करके बता देती हूँ कि मैं इसको कैसे ऑर्गेनाइज़ करती हूँ। इसमें बुक्स लग रखी हुई इतनी ज़बरदस्त लगती हैं और मल्टीपर्पज़ली हम यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर अगर हम कॉफ़ी टेबल पर रख रहे हैं तो इसके ऊपर हम अपने रिमोट्स वगैरह भी रख सकते हैं, बुक्स रख सकते हैं जिनको हम नॉर्मल रूटीन में यहीं बैठकर पढ़ रहे होते हैं। तो अच्छा खासा हमारा खूबसूरत सा ऑर्गेनाइज़र बन गया, बाज़ार से परचेज़ नहीं करना पड़ा। तो इस तरह की छोटी छोटी आदतें अडॉप्ट करना हम होम मेकर्स के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। हम अगर बढ़ती हुई महंगाई से खूब लड़ना चाहते हैं तो और अपने घर को अच्छे से मैनेज करना चाहते हैं। अब ये पेपर बैग्स ही नहीं, कभी कभी हमारे घर में ना कपड़े भी इस तरह के बच जाते हैं। लड़कों की शर्ट्स, टी शर्ट्स का मटीरियल इतना अच्छा होता है, या हमारे लेडीज़ के कपड़ों में से ना ये फैंसी जो पीसेस होते हैं बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं, लुक में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस एक और ऑर्गेनाइज़र तैयार करके मैंने किचन के नैपकिन्स रख दिए, बुक्स रख दी, स्टेशनरी रख दी, मेकअप रख दिया, इवन शूज़ के लिए भी। ये देखें ना कि अगर मैं इंडिविजुअली रखती तो एक एक बॉक्स के लिए कितनी जगह ऑक्यूपाई करता और मेरी बचत भी हो गई जगह की भी और पैसों की भी। तो इस तरह के शीशे के जार्स भी आ रहे होते हैं घर में जब खाली होते हैं ना, तो ये आपसे ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ कि सिंपली गर्म पानी में ना, वो भी ख़ासकर आपने गर्म नहीं करना, जब भी आप आलू बॉयल करें या कोई चीज़ बॉयल करें तो बस उसमें थोड़ी सी देर के लिए इस बॉटल को डिप कर दें और इतने आराम से इसका ये ऊपर का लेबल रिमूव हो जाएगा, ये बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएगी। वाइट इसका कवर तो वो भी अच्छा लगेगा। तो इस तरह से ना ये रेजन्स मैंने मंगाए थे, दो पैक मंगा लिए। एक मैंने मंगाया था उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके नहीं ना रखा हुआ था, तो पड़ा हुआ था, तो मुझे पता ही नहीं था कि पड़ा हुआ है, तो मैंने एक और मंगा लिया। तो उसके बाद फिर मैंने सोचा यार इसको ऑर्गेनाइज़ करना चाहिए, तो घर में ही एक बॉटल पड़ी थी, बस उससे मैंने इनको एक जगह पर कर लिया। अब इस तरह की ना पत्ती के बॉक्सेस भी आते हैं, बड़े ही अच्छे होते हैं। अब इसका मैं लेबल उतार रही थी तो वो नहीं उतर रहा था, तो इसके लिए मैं एक नया आइडिया आपसे शेयर करती हूँ। मैं तो बिल्कुल हैरान ही रह गई, बहुत ज़बरदस्त और बड़ा ही वर्किंग था। मैंने क्या किया कि ये मेरा जो था ना हेयर ड्रायर, उससे मैंने सिंपली इसको हीट कर दिया जहाँ से इसका जोड़ था ना, तो ये देखें विद इन नो टाइम एक मैजिक हुआ और आराम से इस तरह के मेरे नेल से भी ये नहीं उतर रहा था और आराम से ये ना लेबल इसका ईजीली रिमूव हो गया। तो इस लेबल के रिमूव होने के बाद अब आप बताएं कि ये लग रहा है कि ये पत्ती की बॉटल थी। अब ये न्यूट्रल और ट्रांसपेरेंट होने की वजह से इसमें जो कुछ भी रखेंगे इजीली हमें नज़र भी आएगा। क्वांटिटी भी इसकी देखें अच्छी खासी है कि एक दाल का पैकेट आधा किलो वाला मैंने डाला तो उसमें जगह और बच गई। फिर मैंने मज़ीद और दाल का पैकेट इसके अंदर डाल दिया, तो ऑलमोस्ट वन के जी की कैपेसिटी इसके अंदर थी और रेड इसका लिड था, बड़ा ज़बरदस्त था। और ये देखें कितना ज़बरदस्त हो गया। हम इसको चाहें तो लेबल कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट होती है, चीज़ तो नज़र आ रही होती है इसके अंदर से, लेकिन अगर किसी को नहीं पता चलता तो मैंने इस तरह से बॉटल्स की लेबलिंग करके रखी हुई है। तो कितनी सारी न्यूटेला की बॉटल्स को मैंने कितने अच्छे से यूज़ कर लिया। बिल्कुल इसी तरह ही ना हमारे ना ये माइक्रोवेव ओवन के ये जो होते हैं ना स्टैंड्स, मुझे बताएं कौन यूज़ करता है इनको? कोई भी ओवन में यूज़ हार्डली कोई करता होगा, मैं तो नहीं करती। तो ये दो माइक्रो ओवन है मेरे पास, एक तो मैं इस तरह से स्टीम के पर्पसेज़ के लिए भी यूज़ कर लेती हूँ, इस तरह इसकी हालत इसीलिए थोड़ी सी ऐसी हुई पड़ी है। और एक को ना इस तरह से मैं कैसे यूज़ करती हूँ कि मैं ना इसको शेल्फ़ डिवाइडर के तौर पर अपने काउंटर टॉप पर ही यूज़ कर लेती हूँ। बस कार्डबोर्ड को इस तरह कवर करके इसके ऊपर रख देती हूँ ताकि अच्छा सा एक शेल्फ़ बन जाए। और उसके बाद उसके ऊपर जो डेली यूज़ में हमारे होते हैं ना अप्लायंसेस, गैजेट्स किचन के, वो मैं इस तरह से ना उनको ऑर्गेनाइज़ करके उनकी वायर्स को, ये मैं आपसे ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, तो इस तरह से मैं ऊपर रख देती हूँ। और नीचे की जगह को भी मैं अच्छे से यूटिलाइज़ करती हूँ। लाइक मेरे कोई भी छोटी छोटी मसाले की बॉक्सेस हैं ना, तो उनको मैं इनके नीचे अरेंज कर देती हूँ। इसके नीचे आप सॉसर्स, कप्स या कोई भी आपको जगह के अकॉर्डिंग, हाइट के अकॉर्डिंग कुछ भी आप इसके अंदर नीचे इसके ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो हमारी जगह की भी बचत हो जाती है और हमारे पैसों की भी बचत हो गई जो हमने शेल्फ़ डिवाइडर्स बाज़ार से ख़रीदने थे। तो देखें एक और बचत का पर्पज़ मैंने आपको बता दिया कि इस तरह से घर में ही मौजूद चीज़ों के साथ ना हम अपनी बहुत सारे पैसों की बचत कर सकते हैं। बस थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है। हम अपने घर के साथ कमिटेड और डेडिकेटेड हैं, ये सारे रास्ते खुद ब खुद हमें अल्लाह ताला बताते जाते हैं। तो बस ये जो शेल्फ़ डिवाइडर था ना, इसको मैं किस तरह से यूज़ करती हूँ, इसको मैं किचन की कैबिनेट के अंदर यूज़ करूँ क्योंकि इसकी हालत थोड़ी सी पतली हो चुकी है स्टीम में यूज़ कर करके। तो बस जो पॉट्स और पतीलियाँ होती हैं ना, उनको भी हम इस तरह से रख लें ना अगर कैबिनेट के अंदर, एक तो इनको परे करके साफ़ करना जगह को बड़ा आसान हो जाता है और ये सामने भी बड़ी अच्छे से नज़र आती हैं। तो देसी घी का ये पैक अगर हम बाज़ार से मंगवाएं ना तो इतना महंगा पड़ता है। दूसरा ये कि इसकी जो क्वांटिटी होती है ना, ऊपर लिखा होता है वन के जी, लेकिन नेट इसका वेट होता है एट सेवेंटी ग्राम। तो देखें ना कितना महंगा भी आता है और इसकी क्वांटिटी भी पूरी नहीं होती। तो इसको मैं इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं कर रही होती, रादर मैं घर में ही ना दूध के ऊपर से मलाई उतारती रहती हूँ, लेकिन इस तरह से कि पहले उसको बॉयल करके अच्छे से ठंडा कर लेती हूँ, फिर मलाई को उतारती हूँ, तो बड़ी अच्छी तह उतरती है। इसकी भी पूरी डेडिकेटेड वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, आप लोगों ने बहुत उसको प्यार दिया था, बहुत पसंद किया था, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो वो वीडियो आप ये देख सकते हैं। और इजी मेथड है ये देसी घी निकालने का। अब ये देखें ये जार फुल हो गया, तो कितनी बचत हुई ना पैसों की, और हाइजीनिक और ऑर्गेनिक बिल्कुल। अब ये जो प्लास्टिक के चम्मच आते हैं ना, या हमारे वुडन के भी आ रहे होते हैं, तो वुडन चम्मच भी बड़े अच्छे रह जाते हैं, प्लास्टिक को इतना ज़्यादा हम नहीं अब यूज़ करते, लेकिन ये अभी मेरे पास अवेलेबल थे, मैंने कहा आपको बता दूँ कि इनको भी वेस्ट ना करें ना, आप अपने स्पाइस जार्स के अंदर इनको रख सकते हैं। एक जैसे होने की वजह से एक तो अच्छे भी लगेंगे और दूसरा क्वांटिटी का भी हमें पता चलता रहेगा, इनकी क्वांटिटी भी एक जैसी इस्तेमाल होगी। और उसके अलावा हमारी ये जो अचार की बॉटल्स या कोई भी ऑयल के अंदर चीज़ों की बॉटल्स होती हैं ना, उनके अंदर इस तरह के स्टील के या सिल्वर के स्पून्स बिल्कुल ना रखा करें, उससे रस्ट लग जाता है और इस तरह से हमारी चीज़ जो है वो ख़राब भी हो जाती है। तो इस तरह के प्लास्टिक के या वुडन स्पून्स जो है ना बहुत काम के रह जाते हैं, तो बस उनको मैं इस तरह से यूटिलाइज़ कर लेती हूँ, बाज़ार से ख़रीदने नहीं पड़ते। So this was all for today. I hope आपको मेरी ये मनी सेविंग हैबिट्स ज़रूर क्लिक की होंगी। अगर पसंद आई हों तो चैनल को जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।